हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टु शिवानिस किचन, आज मैं आप लोगों को चीकू खाने के फायदू के बारे में बताऊंगी चीकू दिखने में आलू जैसा एक स्वादिस्ट फल है, चीकू को सपोर्टा के नाम से भी जाना जाता है इस फल की अपनी एक अलग खासियत और स्वाद है, जिसकी वज़ा से लोग इसे खाना पसंद करते हैं आपको बता दे कि चीकू को सिहत के लिए भी काफी फायदेवन माना जाता है इतना ही नहीं, इस फल के पेड का भी इस्तबास स्वास्ते की कई समस्या को दूर करने में किया जाता है चीकू में विटामिन B, C, E और कैल्शियम, मैंगनेशियम, कोटेशियम, मैंगनीज, फाइवर, मिनरल और एंटी ऑक्सिडेंट को भरपूर मातरा में पाय जाते हैं चीकू का हर भाग स्वास्ते लावों से भरा है, इसके पत्ते, जड़ और छाल को और ज़्दिय रूप में इस्तमाल किया जाता है चीकू के सेवन से कैंसर जैसी जानले मा विमारी के खत्रे को कम किया जा सकता है दरसल चीकू में पाय जाने वाली पोशक तत्व शरीर की कमजोरी को दूर करने में मददकार मानी जाते हैं चीकू को डाइट में शामिल कर वजन को कम किया जा सकता है जिन लोगों को पेट गैस की समस्य रहती है उनके लिए चीकू का सेवन काफी फायदिमत माना जाता है तो आईए चांदे हैं चीकू खाने से हुने वाले पायदू के बारे में चीकू के सेवन से मेटाबॉलिस को कंट्रोल किया जा सकता है चीकू में पाये जाने वाले पोशक तत्व पेट को लंबे समय तक भरा हुआ एसास कराने का काम कर सकते हैं जिससे भूख कम लगती है और वजन को असानी से कम किया जा सकता है चीकू और इसके फूल के अर्क को ब्रेस्ट कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकने में मददकार माना जाता है चीकू के मेतनॉलिक अर्क में कैंसर के ट्यूमर को बढ़ने से रोकने के गुर पाये जाते हैं इसके सेवन से कैंसर के खत्रे को कम किया जा सकता है चीको को एनर्जी का अच्छा सोर्स माना जाता है इसमें महजूद कार्भोहाइट्रेट शरीर को एनर्जी देने का काम कर सकते हैं जिन लोगों को एनर्जी की कमी महसूस होती है उनके लिए चीको का सेवन फायदेमन्द हो सकता है चीकू में महजूद tannin, anti-inflammatory की तरह काम करते हैं ये प्रभाफ पाचन तंत्र संबंदी समस्याएं जैसे food pipe में होने वाली सूजन, paid gas, paid dirt को कम करने में मदद कर सकते हैं अनिद्रा, अफसाद और चिंता से गुजर रही लोगों को चीकू का सेवन करना चाहिए इसमें महजूद तर्थव दिमाग को परियाप्त मात्र में oxygen पहुचाने में मदद कर सकते हैं चीकू को तोचा के लिए भी काफी लाबदायक पाना चाहता है इसमें महजूद vitamin A, E और C तोचा को स्वस बनाये रखने में मदद कर सकते हैं इतना ही नहीं इसमें monsturizing गुड़ भी पाये जाते हैं जो तोचा को रूखे पन से बचाने में मदद कर सकते हैं अगर आप अपनी हड़ियों को मजबूत बनाना चाहते हैं तो चीकू आ से ही खाना शुरू कर दें इसमें calcium, phosphorus और iron की भरपूर मातरा होती है जो हड़ियों के लिए आविशप होती है चीकू में महजूद potassium और magnesium blood pressure को control करने में मदद गार हैं चीकू दिल और korostrol की परेशानियों को भी कम कर सकते हैं चीकू vitamin C और copper का भी एक बहतरीन source माना जाता है ये immune system को बढ़ावा देने और किसी भी तरह के संकरमनेट से बचाने में मदद करते हैं शरीर पर free radicals के प्रभाव से भी लड़ते हैं अगर आप सर्दी और जुखाम से पीडित हैं तो चीकू खाने से आपको कई पायता मिलेंगे ये आपके नसल passage और कफ की respiratory tract को साफ करने में मदद करेगा तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरे ये वीडियो थोड़ा सभी helpful लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजेगा धन्यवाद